क्या परेश रावल बने ज्योतिषी? फिर हेरा फेरी के किस कैरेक्टर से जुड़ा है संजय दत्त का कैरेक्टर? क्या प्रड्यूसर फिरोज नाडियावाला ने खास शूटिंग के लिए खरीदा है स्टूडियो? फिल्म hera pheri 3 में संजय दत्त गैंगस्टर के अवतार में नजर आने वाले हैं, पर उनका जो कैरेक्टर है वो इस फिल्म की लास्ट फ्रेंचाइजी यानी फिर हेरा फेरी से जुड़ा हुआ है और संजय दत्त का ये कनेक्शन होगा रवि किशन के कैरेक्टर से। फिल्म फिर हेरा फेरी जो साल 2006 में रिलीज हुई थी, उसमें रवि किशन ने छोटे का कैरेक्टर निभाया था जो कि एक गैंगस्टर का साइड किक था और मेन गैंगस्टर थे एक्टर शरद सक्सेना। तो अब रवि किशन का दूर का भाई बनते हुए संजय दत्त आने वाली फ्रेंचाइजी में नजर आएंगे। वैसे रवि किशन के कैरेक्टर को इतना हाईलाइट नहीं किया गया था, पर जैसा कि कहा गया था कि फिल्म फिर हेरा फेरी के एंड से अब hera pheri 3 शुरू होगी, तो इसमें ये कनेक्शन होगा। वैसे संजय दत्त का गैंगस्टर अवतार देखने के लिए सब लोग बहुत एक्साइटेड है और उनके सामने अब राजू, श्याम और बाबू भैया है। देखते हैं अब ये तीनों इस गैंगस्टर को कैसे झेल पाते हैं। फिल्म hera pheri 3 काफी मुश्किलों का सामना करते हुए फाइनली आने वाली है, पर जब फिल्म की सिर्फ चर्चा चल रही थी तब ट्विटर पर फैंस ने परेश रावल, जो हेरा फेरी फ्रेंचाइजी के बाबू भैया है, उन्हें रिक्वेस्ट की। एक फैन ने पूछा, सर hera pheri 3 कब आएगी? तब परेश ने जवाब दिया, बारिश कब होगी ये बता सकता हूँ, बाकी मुझे कुछ नहीं पता। उस पर फैन ने कहा, सर प्लीज बता दीजिए, वैसे भी मुंबई में काफी गर्मी है। तो दूसरे फैन ने कहा, सर अगर आपको इस फिल्म का ऑफर मिले तो मना मत कीजिएगा, हम आपको इस फिल्म में देखना चाहते हैं। वैसे इन सब बातों पर परेश जी ने कोई जवाब नहीं दिया। हालांकि तब सिचुएशन ऐसी थी कि अक्षय इन होंगे या आउट, इस पर सबकी नजरें थी। पर बारिश की बात करके ये समझ आ गया कि परेश रावल ज्योतिषी भी हैं। फिल्म hera pheri 3 का प्रोमो शूट मुंबई में एम्पायर स्टूडियो में किया गया था, जो कि मुंबई के अंधेरी शहर में मौजूद है। वहीं से तो फिल्म की टीम ने एक पिक्चर शेयर की थी जिसमें हमें Akshay Kumar, परेश रावल, sunielshetty, director Farhad Samji और प्रड्यूसर फिरोज नाडियावाला नजर आए थे। वैसे ये स्टूडियो काफी पुराना है, यहाँ पर रिकॉर्डिंग्स भी होती है। वैसे कुछ लोगों को ये लगा कि शायद नाडियावाला ने ये स्टूडियो खरीद लिया है, पर इस पर नाडियावाला ने कुछ भी नहीं कहा है। जी हाँ दोस्तों, पर यहाँ का जो स्टाफ है वो इन सबको देखकर काफी खुश हुआ, क्योंकि 1999 में यही टीम, मतलब फरहाद सामजी को छोड़कर सभी लोग शूटिंग करने गए थे, तो पुरानी यादें ताज़ा हो गई। तो दोस्तों इस पर आपके क्या व्यूज है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।